वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल इंडियन कानून इन हिंदी में तो आज हम बात करेंगे कि क्या जज न्याई करने में गलती कर सकता है दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंसती रहे तो आज हम बात करेंगे कि क्या जर्ज नियाय करने में गलती कर सकता है करनाटक हाई कोट ने डिस्टिक जर्ज सहाब को दोबारा ट्रेनिंग करने के लिए भेज दिया कि जाईए आप फिर से ट्रेनिंग कीजिए फिर आप जर्ज की कुर्सी पर बैठ सकते हैं तो आईए जानते हैं कि ये पूरा मामला क्या था जैसा जज सहाब को करना चाहिए था वैसा जज सहाब ने नहीं किया था इसलिए दोबारा ट्रेनिंग में भेजने के लिए हाई कोट ने ओडर किया जब हम description की बात करते हैं, तो आप कोई भी example ले लें, चाहे IAS, IPS, IFS या कोई भी officer जितना description judge को दिया जाता है, उतना किसी भी officer को नहीं दिया जाता क्योंकि लोग का मानना है कि आप लोग को bound करके नहीं रख सकते हर case में ये बदल जाता है, जैसे की for example कोई offense किसी व्यक्ती ने किया तो व्यक्ती के offense को देखते हुए माननी एकोट के द्वारा व्यक्ती को 1 साल, 2 साल, 10 साल, life imprisonment, death इस तरह की punishment दी जाती है जितना जादा discretion है कि आप बुद्धी और विवेक का इस्तेमाल करें और उसके बाद आप decision दीजे, इसमें time bound या इतनी ही punishment देनी पड़ेगी वो चीज इसमें नहीं है इसको कहते हैं discretionary power of the judge बेल की जितने भी matters होते हैं, वो सारे discretionary matter होते हैं discretionary power का इस्तेमाल बहुत से judge गलत तरीके से करते हैं और शायद इसी लिए करनाट का हाई कोट ने judge सहब को दुबारा training के लिए भेज दिया अगर आप judge के decision से satisfied नहीं हैं तो आप उसकी अपील उपरी अदालत में भी कर सकते हैं तो ऐसे ही कानून से समंदित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को like, share और subscribe ज़रूर करें वीडियो में लास तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यावाद